Dear student next topic is online safety online safety क्या होती है? जैसे आप लोग इंटरनेट नेट से कुछ ना कुछ डाउनलोड करते रहते हैं गेम्स करते रहते हैं, है ना? अब तो स्कूल वैसे भी क्लोज है तो ज़्यादा मतलब गेम्स वगैरह डाउनलोड करते रहते हैं या इंटरनेट पे आता रहता है कि स्पीड बूस्टर है, ये सॉफ्टवेयर है, इसको आप डाउनलोड करेंगे, आपकी कंप्यूटर की स्पीड बहुत ज़्यादा फास्ट हो जाएगी। तो वो एक्चुअली क्या हो सकते हैं? They can be they may be virus virus हो सकते हैं वॉर्म्स हो सकते हैं। ट्रोजन हॉर्स क्या होते हैं? जैसे जो ट्रोजन हॉर्स का मतलब क्या होता है हिंदी में? जैसे भेस बदल कर मतलब क्या होता है? देखने में तो यूजफुल प्रोग्राम लगते हैं, लेकिन वो एक्चुअली में क्या होते हैं? एक्चुअली में वो वायरस या फिर कोई भी ऐसा स्पाईवेयर भी हो सकता है। मतलब कुछ ना कुछ नेगेटिव सॉफ्टवेयर होते हैं जो हमारे कंप्यूटर से बहुत सारी इंफॉर्मेशन को चुरा कर सेंडर को भेज सकते हैं या हमारी सेंसिटिव इंफॉर्मेशन को डिलीट कर सकते हैं। Next one is spyware spyware क्या होता है? ऐसे सॉफ्टवेयर होते हैं जो हम इंटरनेट से किसी गेम के साथ या किसी अट्रैक्टिंग वेबसाइट के साथ में आ सकते हैं और जो हमारी सारी इंफॉर्मेशन को सेंडर को भेज सकते हैं। अभी रैंसमवेयर क्या होता है? रैंसमवेयर का मतलब होता है फिरौती मांगना। जैसे कई क्या होते हैं कि हमारी जैसे कुछ एक इन्फॉर्मेशन चोरी कर लेते हैं, फिर हमसे क्या करते हैं? रैंसम की मांग करते हैं कि तुम हमें इतना पैसा दो वरना हम तुम्हारी इन्फॉर्मेशन को इंटरनेट पे तुम्हारी फोटोग्राफ्स को वायरल कर देंगे। तो डियर स्टूडेंट, आज हमें बहुत ज़्यादा अवेयर रहने की ज़रूरत है। हम उस इंटरनेट को, मोबाइल को जितना ज़्यादा यूज़ कर रहे हैं उतना ज़्यादा ही हमें अवेयरनेस की ज़रूरत है। एडवेयर क्या होता है? जब भी आप कोई सॉफ्टवेयर को डाउनलोड करते हैं तो आप क्या करते हैं? नेक्स्ट नेक्स्ट पे क्लिक करते जाते हैं, कभी भी पूरी इन्फॉर्मेशन रीड नहीं करते हैं। उसमें कई बार क्या होता है कि हम एडवेयर को ऑन कर देते हैं, तो जिसके कारण हमारी बहुत सारी ऐड आती रहती हैं। फिर उस ऐड से हमें इरिटेशन होता रहता है, फिर उसमें कोई लिंक हो सकता है, लिंक नेगेटिव भी हो सकता है, कोई वायरस का भी हो सकता है, है ना, स्पाईवेयर का हो सकता है, ट्रोजन हॉर्स का हो सकता है। तो आप पहले जब भी कोई सॉफ्टवेयर को इंटरनेट से डाउनलोड करते हैं तो आपको जितने भी मैसेज आ रहे हैं you should read it carefully, क्योंकि वो नेगेटिव चीजें हो सकती हैं। Next one, next topic is damage caused by malware. अब मालवेयर क्या होता है? नेगेटिव सॉफ्टवेयर होते हैं जो हमारे कंप्यूटर को नुकसान पहुंचाते हैं। ये जैसे वायरस से क्या क्या डैमेज होते हैं, you know it very, मतलब आपको उसके बारे में बहुत अच्छे से पता है कि हमारी फाइल को डिलीट कर सकते हैं, हमारे कंप्यूटर की स्पीड को स्लो कर सकते हैं, हमारे क्या होते हैं कि जो ईमेल के साथ में कुछ क्या हो सकते हैं, मतलब लिंक आ सकते हैं जो फेक है, और हमारी कंप्यूटर की जो हमारी आइडेंटिटी को मतलब चोरी कर सकते हैं और हमारी उस आइडेंटिटी का यूज करके फेक मैसेज किसी और को भेज सकते हैं, जिससे हमें जिससे हमारे बहुत नुकसान हो सकता है और कोई ना कोई क्राइम भी हमारे नाम पे हो सकता है। और हमारे कंप्यूटर की सेटिंग को चेंज कर सकते हैं, स्लो डाउन कर सकते हैं और कुछ ना कुछ उसमें अनोइंग एडवर्टीजमेंट आ सकते हैं। अब देखिए सेफ्टी मेजर क्या होते हैं कि हमें क्या क्या करना चाहिए। एंटीवायरस को हमें एंटीवायरस हमें इसमें कंप्यूटर में इंस्टॉल करना चाहिए और टाइम टू टाइम उसे अपडेट भी करना चाहिए और हमारे सिस्टम को अप टू डेट रखना चाहिए और कोई भी फ़ाइल को डाउनलोड करने से पहले हमें सोचना चाहिए कि हम किसी ऑथेंटिक वेबसाइट से ही इसे डाउनलोड करें। ठीक है? कुकीज़ को जब तक पॉसिबल हो डिसेबल रखना चाहिए। अब डियर स्टूडेंट अगर हम ये सारी प्रिकॉशंस नहीं करेंगे तो कौन कौन से साइबर क्राइम होते हैं? साइबर क्राइम क्या होता है? ऐसे क्राइम जो कंप्यूटर या इंटरनेट की हेल्प से होते हैं। फिर से सुनिए, ऐसे क्राइम जो कंप्यूटर या इंटरनेट की हेल्प से होते हैं that crimes are known as cyber crime. Cyber crime क्या होता है? जैसे इसमें एग्जांपल दे रखा है साइबर बुलिंग साइबर बुलिंग का मतलब क्या होता है? अगर कोई हमें इंटरनेट सेलफोन ईमेल का मतलब यूज़ करके फेसबुक या ट्विटर का यूज़ करके हमें चिढ़ा रहा है या हमारे बारे में नेगेटिव कमेंट्स लिख रहा है या हम अपने किसी फ्रेंड के बारे में कोई फेक इन्फॉर्मेशन को वायरल कर रहे हैं, जिसके कारण उसकी, उसके मतलब उस, जैसे जो होता है ना मतलब उसको नुकसान हो रहा है नुकसान कैसे हो सकता है कि वो बदनामी उसको हो रही है या डीमीन, जैसे डीमीन कर रहे हैं, हम उसे बदनाम कर रहे हैं या एम्ब्रेंस कर रहे हैं तो ये जो क्राइम है that is known as cyber bullying ठीक है? तो हमें इंटरनेट पे या सोशल मीडिया पे किसी के बारे में गलत इंफॉर्मेशन नहीं वायरल करनी है, ठीक है? अब नेक्स्ट इसमें है साइबर स्टॉकिंग स्टॉकिंग का मतलब क्या होता है? पीछा करना, यानी जो हमारी कंप्यूटर पे सारी एक्टिविटीज़ को क्या कर रहा है? मतलब एक्टिविटीज़ को ट्रैक करता जा रहा है टाइम टू टाइम हमारे बारे में इंफॉर्मेशन कलेक्ट कर रहा है पर्सनल इंफॉर्मेशन कलेक्ट कर रहा है, हमारे नेम हमारे फैमिली बैकग्राउंड के बारे में टेलीफोन नंबर के बारे में residence work place daily routine के बारे में इंफॉर्मेशन मतलब ट्रैक कर रहा है हमारे डेट ऑफ़ बर्थ के बारे में और इस इंफॉर्मेशन को इंटरनेट पे वायरल कर रहा है। That is cyber stalking daily की डेली इंफॉर्मेशन डाल रहा है, जिससे हमारा डीमीन डीफेम हो रहे हैं हम लोग। और अगर कोई आप, पहली बात तो हमें नहीं करना है किसी के बारे में, कुछ भी नेगेटिव ऐसा काम नहीं करना है। We should use internet and computer in a very positive manner to gain knowledge हमें नॉलेज को गेन करने के लिए इन चीज़ों का यूज़ करना है, जा ना कि किसी को परेशान करने के लिए। हम तो किसी को परेशान नहीं करेंगे डियर स्टूडेंट लेकिन कोई हमें परेशान करे, हमारे साथ साइबर बुलिंग हो रही है, साइबर स्टॉकिंग हो रही है, उस केस में हम क्या करेंगे? रिपोर्टिंग साइबर क्राइम हमें रिपोर्ट करना है, चुपचाप नहीं बैठे रहना। आपको क्या करना है? लोकल पुलिस, आपको सबसे पहले तो अपने टीचर या पेरेंट्स को बताना है। फिर आप क्या कर सकते हैं? You can take help from local police station और आप E F I R F I R क्या होती है? फ़र्स्ट इन इंफॉर्मेशन होती है ना, जैसे हम हाँ तो इसमें हम क्या करें फ़र्स्ट इंफॉर्मेशन रिपोर्ट जो होती है, आप E F I R lodge करवा सकते हैं हैं, ताकि हमारे साथ साइबर क्राइम हो रहा है और उसकी बहुत सारे एक्ट हैं और हम उसको क्या कर सकते हैं, सजा दिलवा सकते हैं, पनिशमेंट मिलनी चाहिए जो इस तरह की क्राइम कर रहा है। Dear student, you you have to write question answer in your notebook.